नमस्कार, आज इस वीडियो में हम हरिवंश राय श्रीवास्तव उर्फ बच्चन के जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे और हम जानेंगे कि कब उनका जन्म हुआ, किस तरह से उन्होंने अपनी साहित्यिक शिक्षा ग्रहण की, उनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं। तो आगे बढ़ने से पहले ये कहूँगी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो हरिवंश राय बच्चन यानी जो हरिवंश राय श्रीवास्तव है, उनका पूरा नाम श्रीवास्तव ही है, लेकिन आगे हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से उनका नाम जो है बच्चन पड़ा। 27 नवंबर 1907 बापूपट्टी गांव में उनका जन्म हुआ। पिता का नाम प्रताप नारायण श्रीवास्तव, माता का नाम सरस्वती देवी। तो हम सबसे पहले जान लेते हैं कि डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन कौन थे। डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी ने हिंदी साहित्य के, हिंदी भाषा के विकास में प्रमुख भूमिका निभाई है और इसी कारण इन्हें हिंदी भाषा की प्रथम कवियों में से एक माना जाता है। हरिवंश राय बच्चन का स्थान हिंदी साहित्य में सर्वोपरि है। डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन ने अपनी कथाओं में ऐसी भाषा शैली का उपयोग किया है जो कि वर्तमान समय यदि कोई भी व्यक्ति उस रचना को पढ़ता है तो वह बहुत ही अधिक प्रभावित होता है। यानी पुराने समय में उन्होंने अपनी रचनाएं की, लेकिन वो आज के लोगों को भी अपनी ओर आकर्षित करती हैं। हम आपको हरिवंश राय बच्चन जी के बारे में यदि कुछ महत्वपूर्ण जानकारी बताएं तो हरिवंश राय बच्चन जी एक कायस्थ परिवार से संबंध रखते थे। हरिवंश राय बच्चन जी का जो सरनेम है वो प्रारंभिक समय से ही बच्चन नहीं है, बल्कि उनका वास्तविक जो सरनेम है वो श्रीवास्तव है और बचपन से ही लोग हरिवंश जी को बच्चन कहकर पुकारते थे। इसी कारण हिंदी साहित्य में इनका जो सरनेम है वो श्रीवास्तव की जगह हरिवंश राय बच्चन हो गया। देखिए, बहुत सरल हिंदी में लिखा है तो मुझे ऐसे नहीं लगता कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है। आगे हम इनके आरंभिक जीवन परिचय के बारे में जानते हैं। बच्चन जी का जन्म जो था 27 नवंबर 1907 को इलाहाबाद से सटे प्रतापगढ़ जिले के एक छोटे से गांव बापूपट्टी में कायस्थ परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम प्रताप नारायण श्रीवास्तव तथा माता का नाम सरस्वती देवी था। इनको बाल्यकाल में बच्चन कहा जाता था, जिनका शाब्दिक अर्थ बच्चा या संतान होता है। बच्चन की प्रारंभिक शिक्षा इलाहाबाद के म्युनिसिपल स्कूल में हुई है और 1925 में हाई स्कूल तथा उन्नीस सौ उनतीस में बीए इलाहाबाद विश्वविद्यालय से किया। बीए के प्रथम वर्ष में ही इनकी जो है शादी हो गई और इनकी शादी हुई श्यामा देवी नामक एक सुंदर युवती से हुई। 1930 में एमए का प्रथम वर्ष किया, परंतु पारिवारिक चिंताओं और राजनीतिक हलचलों के कारण जो है इनकी पढ़ाई जो है बीच में ही छूट गई। जुलूसों में गाने के लिए लिखे इनके गीत बहुत लोकप्रिय हुए। इन्होंने चांद और पायनीर के संवाददाता के रूप में भी काम किया। 1936 में इनकी पत्नी का देहांत हो गया, जिससे कवि को गहरा आघात पहुंचा और एक वर्ष की चुप्पी के बाद उनकी वाणी निशा निमंत्रण के गीतों के रूप में फूटी। यानी काफ़ी समय तक इन्होंने कोई रचना नहीं की।
अब इन्हें अब उन्हें इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अंग्रेजी विभाग में प्रवक्ता की नौकरी मिल गई। 28 जनवरी 1942 को उनका दूसरा विवाह तेजी के साथ हुआ। अब बच्चन जी आशा और विश्वास के गीत रचने लगे, जैसे कि जो बीत गई सो बात गई। यानी अब जो था पहली बीवी की मृत्यु हो गई तो बहुत ज़्यादा निराश हो गए, हताश हो गए, और दूसरी शादी के बाद थोड़ी सी इनके जीवन में कुछ आशा की किरण आई और उस तरह की रचनाएं ये करने लगे। ये जो आपको मैं जीवनी यहाँ बता रही हूँ बहुत आसान है। आप वेबसाइट पर जाकर भी मेरी इस जो ये जीवनी है इसको वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। अब इनका साहित्यिक परिचय देख लेते हैं। 1942 और उन्नीस सौ बावन तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय में प्राध्यापक, आकाशवाणी के साहित्यिक कार्यक्रमों में संबद्ध, फिर विदेश मंत्रालय में हिंदी विशेषज्ञ रहे। दोनों महायुद्धों के बीच मध्य वर्ग के विक्षुब्ध विकल मन को बच्चन ने वाणी प्रदान की। यानी जब महायुद्ध हो रहे थे उन दिनों जो मिडिल क्लास लोग थे किस तरीके से परेशान थे, मन उनका बेचैन था, तो उन्होंने अपनी वाणी के माध्यम से यानी अपनी रचनाओं के माध्यम से लोगों के अंदर आशा और पॉजिटिविटी का संचार किया। उन्होंने छायावाद की लाक्षणिक वक्रता की बजाय सीधी साधी जीवन भाषा का में अपनी बात कही। यानी उन्होंने हिंदी साहित्य का जो छायावादी युग था उसको ना अपनाकर नॉर्मल तरीके से जो आम जन भी को आसानी से समझ सके इस तरीके से उन्होंने रचनाएं की। बच्चन ने इस हालावाद के द्वारा व्यक्ति जीवन की सारी निरस्ताओं को स्वीकार करते हुए भी उससे मुंह मोड़ने के बजाय उसका उपयोग करने की, उसकी सारी बुराई और कमियों के बावजूद जो कुछ मधुर और आनंदपूर्ण होने के कारण ग्राह्य है उसे अपनाने की प्रेरणा की। यानी उस तरीके से वो बता रहे हैं कि बच्चन जी का क्या-क्या योगदान रहा, किस तरीके से जो सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो सिचुएशन हो रही थी, जो वातावरण बन रहा था, जो माहौल बन रहा था, उन्होंने लोगों को प्रेरणा दी अपनी रचनाओं के माध्यम से। हरि अब हम जानेंगे हरिवंश राय बच्चन का साहित्य में क्या योगदान है और उनका क्या कार्य क्षेत्र है। तो हम देखते हैं कि हरिवंश राय बच्चन सदैव हिंदी भाषा को विशेष महत्व देते थे और वह अपनी मातृभाषा का प्रचार भी करना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने अनेकों लेख का हिंदी में अनुवाद किया। उनमें से कुछ लेख ओथेलो, श्रीमद् भागवत गीता, शेक्सपियर इत्यादि हैं। वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी दिल्ली चले गए। उन्होंने दिल्ली के विदेश मंत्रालय में कुछ पद के अधिकारी के रूप में दस वर्षों तक नौकरी की। हरिवंश राय बच्चन जी को कविताएं लिखने का बहुत शौक था और इसलिए उन्होंने अनेकों प्रकार की कविताएं लिखी। बच्चन जी को तो सभी जानते हैं, अमिताभ बच्चन तो ये उन्हीं के पिता हैं और सब जानते ही हैं, जब आप रचनाएं पढ़ रहे हैं तो आप बहुत आसानी से समझ जाते हैं। वर्ष 1935 ईस्वी में उन्होंने एक कविता मधुशाला लिखी। इस कविता ने इन्हें पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध बना दिया। डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी को 20वीं सदी के नए और प्रसिद्ध कवि होने के साथ साथ एक जानवर विचारक और लेखक भी माना जाता है।
अब इनकी लेखन शैली देख लेते हैं। लिखने का उत्साह बच्चन में विद्यार्थी जीवन से ही था। एमए के अध्ययन काल में ही उन्होंने फारसी के प्रसिद्ध कवि उमर ख़य्याम की रुबाइयों का हिंदी में अनुवाद किया, जिसने उन्हें नौजवानों का प्रिय बना दिया था। इसी से उत्साहित हो उन्होंने उसी शैली में अनेक मौलिक रचनाएं लिखी जो मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश आदि में संग्रहित हैं। अपनी गेयता, सरलता, सरसता के कारण ये काव्य संग्रह बहुत ही पसंद किए गए। बच्चन आधुनिक काल की व्यक्तिक काव्यधारा के अग्रणी कवि हैं। व्यक्ति प्रधान गीतों के कवि के रूप में उन्होंने आत्मपरकता, निराशा और वेदना को अपने काव्य का विषय बनाया। यानी उनकी रचना में किन किन चीज़ों को उन्होंने जगह दी है कि जो निराशा है, जो वेदना है, एक बेचैनी है, आत्मपरकता है, उनको अपने काव्य का उन्होंने विषय बनाया। उनकी प्रसिद्ध काव्य कृतियों में निशा निमंत्रण, मिलन यामिनी, धार के इधर उधर आदि भी प्रमुख हैं। उनकी गद्य रचनाओं में क्या भूलूं क्या याद करूं, टूटी छूटी कड़ियाँ, नीड़ का निर्माण, फिर फिर आदि प्रमुख हैं। विषय और शैली की दृष्टि से स्वाभाविकता बच्चन की कविताओं का उल्लेखनीय गुण है। उनकी भाषा बोलचाल की भाषा होते हुए भी प्रभावशाली है। यानी ऐसा नहीं है नॉर्मल तरीके से वो अपनी कविताएं लिख रहे हैं, नॉर्मल तरीके से वो अपनी भाषा को एक्सप्रेस कर रहे हैं, नहीं, वो सरलता में भी उनके काव्य में हमें एक अनोखापन नज़र आता है। लोक धुनों पर आधारित भी उन्होंने अनेक गीत लिखे हैं। सहजता और संवेदनशीलता उनकी कविता का एक विशेष गुण है। यह सहजता और सरल संवेदना कवि की अनुभूति मूलक सत्यता के कारण उपलब्ध हो सकी। बच्चन जी ने बड़े साहस, धैर्य और सच्चाई के साथ सीधी सादी भाषा और शैली में सहज कल्पनाशीलता और जीवंत बिंबों से सजाकर संवाकर अनूठे गीत हिंदी को दिए। यानी इन्होंने गीतों की भी रचनाएं की है और सरलता को इन्होंने हमेशा अपनी जो भी काव्य रचना है, जो भी रचना उसको अपना आधार बनाया है। आगे हम पढ़ते हैं, आगे हम इनकी कविताओं को देखते हैं। तेरा हार 1932, मधुशाला 1935, मधुबाला 1936, मधुकलश 1937, निशा निमंत्रण 1938, एकांत संगीत उन्नीस सौ उनतालीस, आकुल अंतर उन्नीस सौ तिरतालीस, सतरंगनी 1945, हलाहल 1946, बंगाल का काल 1946, खादी के फूल 1948, सूत की माला 1948, मिलन यामिनी 1950, प्रणय पत्रिका 1955, धार के इधर उधर उन्नीस सौ सत्तावन, आरती और अंगारे उन्नीस सौ अट्ठावन, बुद्ध और नाचघर उन्नीस सौ अट्ठावन, त्रिभंगिमा उन्नीस सौ इकसठ, चार खेमे चौखट खूंटे उन्नीस सौ बासठ, चिड़िया का घर सबसे पहले और काला कौवा। इनकी अन्य प्रमुख रचनाएं देख लेते हैं। युग की उदासी, आज मुझसे बोल बादल, क्या करूं संवेदना लेकर तुम्हारी, साथी सोना कर कुछ बात, तब रोक ना पाया मैं आंसू, तुम गा दो मेरा गान अमर हो जाए, आज तुम मेरे लिए हो मनुष्य की मूर्ति, हम ऐसे आज़ाद, उस पार न जाने क्या होगा, रीढ़ की हड्डी, हिया नहीं को हमारा, एक और जंजीर तड़कती है, भारत माँ की जय बोलो, जीवन का दिन बीत चुका था, छाई थी जीवन की रात, हो गई मौन बुलबुले हिंद, गरम लोहा, टूटा हुआ इंसान, मौर और शब्द, शहीद की माँ, कदम बढ़ाने वाले कलम, चलाने वाले, एक नया अनुभव, दो पीढ़ियाँ, क्यों जीता हूँ, कौन मिलना दूर नहीं है, है अंधेरी रात पर दीवा जलाना कम मना है, तीर पर कैसे रुकूं मैं आज लहरों में निमंत्रण क्यों पैदा किया था। हरिवंश राय बच्चन की अब हम भाषा शैली की ओर बढ़ते हैं तो अभी तक उनकी कविताएं और अन्य रचनाएं हमने देखी। इनकी भाषा खड़ी बोली हिंदी थी। सामान्य बोलचाल की भाषा को इन्होंने काव्य की भाषा का गरिमा प्रदान किया। इनकी सबसे लोकप्रिय रचना मधुशाला थी। मधुशाला रचना लोकप्रिय होने के कारण इन्होंने इसकी दो कड़ियाँ और निकाली, मधुबाला और मधु कलश। अंतिम हम देखते हैं हरिवंश राय बच्चन का स्वर्गावास। उन्नीस जनवरी सन उन्नीस उन्नीस जनवरी दो हज़ार तीन को सांस लेने में तकलीफ़ की वजह से हरिवंश राय बच्चन जी की मृत्यु मुंबई में ही हो गई थी। इनकी जैसी विचारधारा वाले कवि बहुत ही कम पैदा होते हैं। इनका लगाव सबसे ज़्यादा सुमित्रा नंदन पंत से रहा है। इनके जैसे महान कवि बहुत कम ही मिलते हैं। तो इस तरीके से यहाँ हमने पूरा जो है हरिवंश राय जीवन बच्चन जी का जो जीवन परिचय पढ़ लिया है। मुझे नहीं लगता इसके अलावा आपको कहीं और जाने की ज़रूरत है। एक बार में आप इसको समझ सकते हैं। आपको नोट्स भी अवेलेबल है। दोबारा कहती हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है वेबसाइट का, वहाँ से जाकर इसे देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।